सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हुआवे ने अपनी लेटस्ट स्मार्ट वाच लांच कर दी है उस स्मार्ट वाच का नाम है GT2E चीन की स्मार्टफन मैनुफैक्चरिंग कमपनी हुआवे ने अपनी सबसे खास स्मार्ट वाच GT2e को लांच कर दिया है वाच और स्मार्टफन के अलावा कमपनी ने साउंड एक्स स्मार्ट स्पीकर भी पेश किये हैं जिसकी डिजाइन इस तरीके से की गई है कि इसमें फिजीकल बाइब्रेशन नहीं होगा इसमें 360 डिगरी हाई रिजॉलिशन ओडियो मिलेगा इसमें बाइफाई डायेक्ट और ब्लुटूथ दौनों का सपोर्ट दिया गया है यूजर्स को इस स्मार्ट वाच में अमोल्ड डिस्पले काई सारे स्पोर्ट्स मोड और दमदार कनेक्टिविटी का सपोर्ट मिला है इससे पहले कंपणी ने GT2 स्मार्ट वाच को गलोबल मार्केट में लांच किया था हाला कि अभी तक GT2E smartwatch की इंडिया में लॉंचिंग को लेकर किसी तरह की information नहीं मिली है Huawei GT2E की price की बात करें तो इस smartwatch की price 200 euro यानि करीब 16,512 Indian रुपीज है हाला कि company ने अब तक latest smartwatch की sale को लेकर किसी तरह की information नहीं दी है इस smartwatch के specifications की बात करें तो इस smartwatch में 1.39 इंच की a molded display दी गई है साथ ही इस watch में बहतर performance के लिए 4GB की storage और Kirin A1 processor का support दिया गया है इसके अलावा users इस watch में 500 songs आसानी से रख सकते हैं वही दूसरी तरफ इस smartwatch की battery की बात करें तो users को इस watch में 30 hours का backup मिलेगा Huawei GT 2E में मिलते हैं 100 से ज़्यादा workout mode Huawei ने इस watch में sports lovers के लिए 100 से ज़्यादा workout mode दी है इस watch में climbing से लेकर skateboarding तक tracking करने वाले features मौजूद हैं इस watch की खास बात यह है कि इसमें users को पहली बार blood oxygen saturation SPO2 जाचने की सुबिधा भी मिलेगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी टाइप की और टेक वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ